नमस्कार इन खबर में आपका स्वागत है मैं विद्देश इंकर्तिवारी हूँ मन से प्रमुख राज ठाकरे आज सुबह से बरस रहें सबसे पहले उन्होंने कें सरकार को आड़े हाथ हो दिया क्या भारत कोई धरमसाला है बाहर के लोग को बुला करके बसाने की जरूरत क् रगताद बारी सुबसेना और उसके प्रमुख उध्धव ठाकरे की थी एक एजेंसी से बाचित में उन्होंने कहा कि एक्चुली जो सिवसेना और बीजे-पी है उसने घ्राश जो है महाराष्ट के लोगों के साथ जो है चल किया है जनादेश मिला था सिवसेना और बीजे करते थे सिवसेना में जब बाला साथ ठाकरे ने उधव ठाकरे को सक्सेशन ट्रांसफर करना शुरू किया तब दोनों भाईयों के बीच में तलखी बढ़ गई और अंतह उन्होंने सिवसेना को छोड़ दिया अपनी उन्होंने पाटी मंसे बना ली लेकिन मंसे के जो कह सकते है कि एक तरह से दाल उनकी गली नहीं महाराष्ट की राजनीत में मौजूदा जो बिधान सभा चुना हुआ था उसमें सिर्फ उनका एक बिधायक जीत करके आया लेकिन उधव ठाकरे का अपने नेचर अलग है बेसक वो सीएम की कूरसी को लेकर के बीजेपी के साथ दोनों यदि मिल करके सरकार बनाते तो जादा अच्छा होता आप ही भी सुने है कि परदे के पीछे दोनों पार्टियों में बाचित होती रहती है लेकिन जो राज ठाकरे ने वार किया है इस वार को समझना होगा कि आखिर का राज ठाकरे ऐसा क्यों का रहा है आपको उन्से का भी जो इकलावता विधायक है वहां पर बठा हुआ था और राज ठाकरे अपनी मा और उधाव ठाकरे की सगी चाची और मासी के साथ सपत गरहन समारों में आये थे उधाव ठाकरे ने उनको इस्पेसली इन्वाइट किया था तो एक विधायक ने क्यों नहीं रहे हैं इन्होंने कांगरेस और इन्सिप के लिए काम किया बट जो उ 뉴스 की कि पॉलिसी है जो ऑई ग्रेसन है वो कहीं से भी मैच नहीं खाता है वो 75 पार्टियों के साथ ही मैच खाता है और जिस तरीके से उत्तारभारतियों के प्रत I澮 the अभी उनका रूक रहता है औस कीया सीवसेना इंसीपी कांघ्रेस के साथ और अब वार कर रहे है है वह राजनैतिक वार है अपने भाई पे उधव allem ठyकृष धरसल उनके सामने चुनवती अब यह है कि कैसे ओना वोर्ट बेस को बढ़ाए है क्योंकि महारास्तशने राजनीत में दिरे दिरे वो चले गया है हासी यह पे पहले से है भी कुछ और अब और ज्यादे उसको ट्रांसफर कराना चाहते हैं इसलिए वो अलग लाइन ले रहे हैं और यहीं वज़ा है कि वो सीव सेना पे पहली बार ऐसा हुआ मतलब 28 नमबर को यह सरकार बनी थी अभी एक महिने भी पूरे नहीं हुए हैं और क्या सरकार बनने से पहले क्या ड्रामा हुआ था कैसे मिड़नाइट में देवेंद फढण नवीज को सपत दिलाई गई थी और अजीत पवार डिप्टिच सीम बने थे यह सब को पता है 12 तो उस समय जो सबकी नजरे थी सपत करहन समारों में जो उद्धव ठाकरे का सपत करहन समारों में तो उसमें राज ठाकरे पर थी अपनी चाची और मासी यानि कि उद्धव ठाकरे की मा और राज ठाकरे की मा दोनों सगी बहान है तो उनकी उद्धव ठाकरे की मा मीना ठा राजनित ही है इसमें तो बेसक ड्राइंग रूम में या परदे के पीछे से आप दोन भाईयों के रिलेशन बहुत अच्छे हो बट मधदताओं को आकरसित करने के लिए तो आपको इस्टेंड लेना पड़ेगा वही इस्टेंड राज ठाकरे ले रहे हैं और उसी की वज़ जैसे वह किन सरकार पर बरसे वैसे अब अपने भाई उधव ठाकरे पर बरसे उनके पार्टी चलाते हैं ऐसी उसे ना तो अपने राजनित करेंगे और राजनित कलपेटे में जो भी आएगा उसको लेंगे ये बात अलग है कि जब बरली से आदित ठाकरे चुनाओ लड़ तो जो है उन्होंने उनके खिलाफ कर डेट नहीं उतारा था उन्होंने कहा था कि इसको मेरा जेस्चर समझ़ली जी तो राजनित अपनी जगा पे परिवार अपनी जगा पहरार ठाकरे न poi समझ कर एंव और रूत्खुरिए कूंने घरने की कोशिश की है किसको उद्धाव ठाकरे और सिव से नाको तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल इन खबर थैंक यू इन खबर चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले